नमस्कार बच्चों, आप सबका हार्दिक स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम क्लास एट की विज्ञान परीक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हुए हैं, तो आप अच्छी तरह से वीडियो के अंत तक बने रहें। अब जैसा कि देख रहे हैं, लोहे के बने पुल के जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? तो सही आंसर होगा option number B, chromium is right answer. Next question की बात करें, निम्न में कौन सा जंतु जरायुज है? तो सही आंसर होगा आपका मेढक is right answer. Next question की बात करें, बल का मात्रक क्या है? तो सही आंसर होगा newton is right answer. Next question को देख रहे हैं, कौन सी एकमात्र अधातु है जो विद्युत का सुचालक है? तो सही आंसर होगा option number B, graphite is right answer. Next question को देख रहे हैं कि फास्फोरस का दहन होता है यानी स्वतः दहन होता है, ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। और गेहूं की रस्ट किसके कारण होता है? इसमें आंसर होगा आपका कवक आपके लिए सही रहेगा। सात नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि निम्न में कौन सा गुणसूत्र शिशु में नर लिंग निर्धारण करता है? तो सही आंसर होगा option number B, X Y is right answer. और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं आठ नंबर में, जंतु कोशिका में क्या अनुपस्थित होता है? इसका सही आंसर होगा कोशिका भित्ति, ऑप्शन नंबर सी आपके लिए सही रहेगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है? इसका सही आंसर होगा उत्तल लेंस, ऑप्शन नंबर बी बच्चों आपके लिए सही रहेगा। इसको जरूर से जरूर याद रख लें। यहाँ पर आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, ये आपका ऑप्शन नंबर बी आपके लिए सही रहेगा। और उसके बाद है कि विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए होगा 21 जून को मनाया जाता है। यहाँ पर देखें, यहाँ भी आपका क्वेश्चन है, तो यहाँ भी अच्छी तरह से देखकर आप लिखने का प्रयास करेंगे। और यहाँ भी देख रहे हैं क्वेश्चन यहाँ आपका है, तो इसे भी देख लें। मनुष्यों में जीवाणु से होने वाले दो रोग का नाम लिखा है, तो जीवाणु से जो जो बीमारी होता है उसको लिखना है। दो चमकदार अधातुओं के नाम लिख देना है, ये भी आप जान रहे हैं। और पाश्चुरीकरण की प्रक्रिया क्या होती है, इसकी खोज किसने किया था, इसको भी आप लिख सकते हैं। और यहाँ देखिए ये क्वेश्चन भी है, आप इसको अच्छी तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पर देख रहे हैं, हाइड्रोजन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होने पर हमें दैनिक जीवन में हाइड्रोजन उपयोग क्यों नहीं कर पाते हैं, ये क्वेश्चन आपका है। और आंतरिक निषेचन एवं बाह्य निषेचन में क्या अंतर है, ये लिखना है। आंतरिक निषेचन जो होता है बच्चों, वो मादा शरीर के अंदर होता है और बाह्य निषेचन मादा शरीर के बाहर होता है, ये आपको लिखना है। और कोशिका का एक नामांकित चित्र बनावें, तो कोशिका का नामांकित चित्र आपके बुक में है, उसको देखकर आप अच्छी तरह से निकाल के लिख सकते हैं। सफ़ेद फास्फोरस को पानी के अंदर संग्रह कर रखा जाता है, क्यों? क्योंकि वह स्वतः जलने लगता है, यही इसका कारण होगा। देख रहे हैं ये क्वेश्चन आपका है, एक व्यक्ति आपका है खड़ा रहने पर अधिक दबता है भार, तो ये देखें तो इस तरह से आप लिखेंगे। और ये देखिए भी आपका क्वेश्चन है, इसको अच्छी तरह से भी लिखने का प्रयास करेंगे। या ईंधन का ऊष्मीय मान ज्ञात करें, ये भी आप लिख सकते हैं। बच्चों किसी तरह कोई दिक्कत हो तो आप अपना बुक खोलकर लिखने का प्रयास करेंगे। Thank you for watching my video.